रजनी कांत अक्षे कुमार ने भेजा अनोखा इन्वाइट इतना भव्य होगा दो दशमलब शुन्य का दुबई म्योजिक रिलीज रजनी कांत और अक्षे कुमार स्टार एफ फिल्म दो शुन्य को दशकों के सामने आने में करीब तीन महीने का समय है लेकिन लोगों की एक साइट में इन फिल्म से जुड़ी हर छोटी से छोटी बात को लेकर है फिल्म का पहला बड़ा प्रमोशन दुबई में होने वाला है जिसके लिए इनवाइट भी बड़ी यूनिक है शंकर निर्दिशित फिल्म रोबोट इंधी रन का ये सीक्वल अगले साल 25 जनवरी को रिलीज होगा फिल्म का म्योजिक रिलीज 27 अक्टूबर को दुबाई के बुर्ज पार्क में होने जा रहा है बताया जाता है कि इस इवेंट पर करीब 12 करोड रुपे खर्च की एड़ा रहे है फिल्म के निमंतरन भीजे गए हैं जिसका थीम निचर वर से स्यूमन रखा गया है फिल्म पर दो हतेलिया बनी है एक रोबोट और एक राक्षस की फिल्म में रजनी कान और अक्षय कुमार ये रोल निभा रहे हैं सूत्रों के मताबिक इस म्योजिक रिलीज में फिल्म की पूरी स्टार कास्ट होगी संगीत कार रेयार रहमान फिल्म के अपने गानों को परफॉर्म करेंगे और दो शून्य की हीरोईन एमी डेक्सन का डांस परफॉर्मेंस भी होगा एक निजी टेलिविजन चैनल अपने पूरे नेटवर्ग पर इस म्योजिक रिलीज को लाइव करेगा बता दें कि फिल्म 2.00 भारत की अब तक की सबसे महेंगी फिल्म होगी जिसकी लागत करीब 400 करोड रुपे हो गई है म्यूजिक रिलीज के बाद फिल्म 2.00 का टीजर नवंबर में आएगा जिसे हिदरबाद में लाउंच किया जाएगा और दिसंबर में चैन्नाई में ट्रेलर लाउंच होगा ये भी खबर आ चुकी है कि फिल्म 2.00 को चीन में 15.000 से 20.000 स्क्रीन्स पर रिलीज किया जाएगा